Selection mentor, एक कदम सफलता की ओर। जैसे कि आपने लास्ट क्लास में देखा था, हमने कुछ इंट्रोडक्शंस चेक किए थे कि क्या-क्या टॉपिक्स हैं जो हमारे प्रीलिम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। तो आज उसी को प्रोसीड करते हुए हम आगे चलते हैं। जो टॉपिक्स हमारे पास थे, क्योंकि हम बेसिकली RRB की बात कर रहे हैं, तो RRB के लिए हमारे पास चाहे हम ऑफिसर स्केल की बात करें, चाहे हम po की बात करें या फिर हम clerk की बात करें, तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो प्रीलिम्स के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो प्रीलिम्स के लिए जो सबसे पहले हम स्टार्ट करने जा रहे हैं दैट इज़ कोडिंग डिकोडिंग। तो कोडिंग डिकोडिंग के अंदर जो बेसिक हम करने जा रहे हैं और जो क्वेश्चंस हम करेंगे कोडिंग डिकोडिंग, ठीक है, तो कोडिंग डिकोडिंग के अंदर सबसे पहले इंपॉर्टेंट है हमारे पास अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़। तो अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ के अंदर बेसिकली आपको उनकी नंबरिंग पता होनी चाहिए, ठीक है, कि किस तरीके से रिवर्स ऑर्डर चलता है, किस तरीके से नॉर्मल ऑर्डर चलता है। तो अगर मैं अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ की बात करता हूँ तो कोडिंग डिकोडिंग का फर्स्ट पार्ट यहीं से स्टार्ट होता है हमारे पास, अल्फ़ाबेट सीरीज़, अल्फ़ाबेट सीरीज़। और अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ की दो कैटेगरीज होती हैं हमारे पास, ठीक है। हम स्टार्ट कर रहे हैं तो थोड़ा बेसिक हमें पता होना चाहिए कि हम क्या स्टार्ट करने जा रहे हैं। अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़ एक नॉर्मल ऑर्डर होता है हमारे पास। नॉर्मल ऑर्डर की यदि मैं बात करता हूँ तो ये नॉर्मल ऑर्डर जाता है हमारे पास ए टू जेड तक, ए से लेकर के जेड तक, ठीक है। एक हमारे पास होता है रिवर्स ऑर्डर, दोनों ही ऑर्डर इंपॉर्टेंट हैं कोडिंग डिकोडिंग के अंदर, रिवर्स ऑर्डर। और रिवर्स ऑर्डर जो होता है हमारे पास, ये हमारे पास जाता है जेड टू ए। बात एक ही है, कोई ज़्यादा डिफरेंस हमारे पास आता नहीं है, लेकिन ये बताना इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, ठीक है, और हमें अपोजिट भी पता होना चाहिए, इसलिए हमें रिवर्स ऑर्डर और नॉर्मल ऑर्डर की नंबरिंग आनी चाहिए, ठीक है। चलते ये दोनों ही 26 तक है, 1 to 26 total alphabetical numbering series जो चलती है इसकी, वो 1 से लेकर के 26 तक चलती है, ठीक है। देखो यहाँ पे अगर मैं नंबरिंग की बात करता हूँ तो अभी मैं आपको पूरी नंबरिंग नहीं सिखाऊंगा, उसके लिए मैं एक अलग से लेक्चर लूंगा जिसमें हम ए से लेकर जेड तक के सारे नंबर्स की अल्फ़ाबेट्स की नंबरिंग करेंगे, ठीक है। आज सिर्फ मैं आपको इतना बता रहा हूँ कि अल्फ़ाबेट की जो नंबरिंग होती है वो नंबरिंग याद रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कोडिंग का कोई भी क्वेश्चन अगर आप उठाओगे तो वहाँ पे ये काम आती है। केवल यही नहीं, इनपुट आउटपुट के अंदर भी ये काम आएगी, ठीक है। इनपुट आउटपुट के अंदर भी जो कोडिंग होती है वो अल्फ़ाबेट्स की नंबरिंग के अकॉर्डिंग की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से होगा। अगर मैं ए से लेकर के जो बंच बनता है हमारे पास सबकी नंबरिंग यहाँ लिखना चाहूँ तो जनरली हम ये इस तरीके से लिख के चलते हैं। और अगर मैं बताऊँ तो इसका जो पेयर चलता है वो दोनों तरीके से चलता है, देखते हैं कैसे। एक मिनट, E F G H I J K L M. ये अगर आपको दिख रहे हो तो टोटल वन टू थर्टीन लेटर हैं, एक से लेकर के तेरह तक, ठीक है। टोटल ट्वेंटी सिक्स है तो वन टू थर्टीन हमने ऊपर लिखे हैं और फोर्टीन से लेकर के जो टोटल है हमारे पास में वो हम नीचे लिखेंगे, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स तक। लेकिन अब जो मेरा लिखने का ऑर्डर होगा वो अपोजिट होगा क्योंकि मेरे को इनकी पेयरिंग करनी है। कोई भी लेटर अपने रिवर्स के साथ पेयर कैसे करता है? देखो नॉर्मल ऑर्डर और रिवर्स ऑर्डर एक दूसरे से पेयर्ड होते हैं। कैसे होते हैं? अब मैं यहाँ से एन लिखना स्टार्ट नहीं करूंगा, मेरा जो एन होगा वो यहाँ लिखा जाएगा, मतलब ट्वेंटी सिक्स यहाँ आएगा और फोर्टीन यहाँ आएगा। ये फोर्टीन नंबर का लेटर है, ये थर्टीन का है। और अब हम आगे बढ़ेंगे तो अब ये पेयर बनते जा रहे हैं। मैं बताता हूँ कैसे। O P Q R S T U V W X Y and Z, ठीक है। तो ये टोटल हमारे पास में यदि मैं बात करूं तो टोटल मिला के 26 लेटर हैं और ये सारे के सारे पेयर्ड हैं। ये देखो इनकी पेयरिंग आपस में हो रही है। नंबरिंग के लिए मैं आपको बाद में फिर कभी बताऊंगा, नेक्स्ट लेक्चर जो भी हम लेंगे उसमें मैं आपको अल्फ़ाबेट की नंबरिंग जरूर बताऊंगा। लेकिन ये जो आपको दिख रहे हैं सारे, ये आपस में एक दूसरे के पेयर हैं और पेयर को याद रखने के भी कुछ तरीके हैं, वो भी मैं वहीं पे आपको बताऊंगा, ठीक है। अभी आपको बस इतना पता होना चाहिए कि इस तरीके से चलते हैं। नंबरिंग मैं आपको बता चुका हूँ वन से लेकर थर्टीन तक। अगर आपको करनी है तो आप इस तरीके से नंबरिंग कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर, पता ही है आपको इनकी नंबरिंग। बस याद रखने वाली इंपॉर्टेंट बात है कि कौन सा लेटर अगर आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाए तो किस तरीके से आप उसको इंटरप्रिटेट करेंगे, ठीक है। बाकी नंबरिंग इसी तरीके से चलेगी, याद होना चाहिए। अगर कोई बोल दे आपको कि ओ कितने नंबर पे आता है तो आपको पता होना चाहिए कि ओ फिफ्टीन नंबर पे आता है, ठीक है। वहाँ हम बेंच पे ना लिखते रहे बैठे बैठे कि हम नीचे लिख के रख रखा है कि अब आएगा तो पेपर में से देख करके लिख लेंगे, नहीं, ये टोटल ट्वेंटी सिक्स हो गए, ठीक है। ये पेयर्ड है, ये आपस में पेयर्स है, आपको इतना पता होना चाहिए, ठीक है। ये बेसिक हमने एक इंट्रोडक्शन देख लिया है अल्फ़ाबेटिकल सीरीज का। इसका लेक्चर मैं एक अलग से बना दूंगा जिसमें आपको पूरी ट्रिक बताऊंगा किस तरीके से अल्फ़ाबेट्स की नंबरिंग याद रखी जा सकती है और किस तरीके से इन पेयर्स को याद रखा जा सकता है। यहाँ तक क्लियर है? देखो प्रीलिम्स की यदि मैं बात करता हूँ तो कोडिंग डिकोडिंग के अंदर जो बेसिक जो चीज़ यहाँ पे प्रीलिम्स के अंदर आती है दैट इज चाइनीज कोड, सबसे इंपॉर्टेंट। मतलब कि जहाँ पे हम एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस के साथ लिंक करना सीखते हैं और ये निकालते हैं कि उस सेंटेंस में से हर वर्ड का जो कोड होगा वो क्या होगा, ठीक है। कुछ तरह की कोडिंग होती है, मैं आपको समझाऊंगा अभी आगे और देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ कोडिंग डिकोडिंग की, तो कुछ कैटेगरीज हैं कोडिंग डिकोडिंग की, उनकी हम यहाँ बात कर लेते हैं। देखो कोडिंग डिकोडिंग के अंदर यदि मैं आपसे बात करूं तो बहुत सारी कैटेगरीज आती हैं इसके अंदर, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग के अंदर ही फर्स्ट कैटेगरी आती है आपके पास अल्फाबेटिकल सीरीज, अल्फाबेट सीरीज, ठीक है। इसकी मैं एक अलग से क्लास लूंगा जिसमें मैं अल्फाबेट सीरीज के क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा। सेकंड, अल्फाबेट के बाद आती है alpha numeric series, alpha numeric series, ठीक है। और थर्ड कैटेगरी इसी में आती है, सब में एक एक चीज ऐड करते जा रहे हैं, alpha numeric symbol series, alpha numeric symbol series, ठीक है। ये तीन कैटेगरी आती हैं इसके अंदर, ये कोडिंग डिकोडिंग का ही पार्ट है। इन तीनों के लिए हमें अल्फाबेट्स की नंबरिंग याद होना जरूरी है और अल्फाबेट्स का रिवर्स ऑर्डर याद होना जरूरी है, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग के अंदर फोर्थ कैटेगरी जो आती है वो आती है आपके पास में चाइनीज कोड, जो आज हम देखेंगे, जिसके क्वेश्चंस जो है आज देखेंगे हम, ठीक है। तो ये बेसिक है। और इसके अलावा एक कैटेगरी और है, लेकिन वो जो कोडिंग डिकोडिंग है वो कोडिंग डिकोडिंग जनरली ssc के अंदर पूछते हैं। अब आजकल आपको देखने को यहाँ नहीं मिलेगी बैंकिंग क्वेश्चंस के अंदर, ठीक है। That is word to word coding, word to word coding आपने की भी होगी, कोई भी एक पर्टिकुलर वर्ड उठा के उसका कोई दूसरा वर्ड बना देंगे और पूछेंगे कि लेटर्स आपस में किस तरीके से इंटरलिंक्ड है, ठीक है। वहां पे भी अल्फाबेटिकल सीरीज ही काम आती है। तो ये टोटल पांच कैटेगरी है हमारे पास जो कोडिंग डिकोडिंग के अंदर काम आती है। ये एक तरीके से आप मान के चलो कि कोडिंग डिकोडिंग की पूरी कैटेगरी हम यहाँ डिस्कस करेंगे। यहाँ तक क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। आगे यदि मैं बात करता हूँ आपसे तो अल्फाबेटिकल सीरीज, अल्फा न्यूमरिक सीरीज और अल्फा न्यूमरिक सिंबल सीरीज, इसका मैं एक अलग लेक्चर लूंगा बिल्कुल सेपरेट। अभी हम बात करेंगे आज कोडिंग डिकोडिंग में चाइनीज कोड की, ठीक है। तो चाइनीज कोड के अंदर किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे आपको बता देता हूँ थोड़ा सा कि कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। जैसे कि हम एक क्वेश्चन यहाँ उठा लेते हैं, जैसे सपोज मैंने यहाँ लिख दिया यस या फिर you, you are there for work, आपने यहाँ मेंशन कर दिया you are there for work. अब सामने वाले ने आपको इसका एक कोड दिया है, दैट कोड इज, सपोज वो कुछ भी हो सकता है, मैंने यहाँ पे लिख दिया S E P L O W Q R T V, that is your code. यहाँ ये क्लियर है कि ये कोड्स हैं इन पांचों के ही, लेकिन किस ऑर्डर में है ये नहीं मालूम, ठीक है। तो ये आपके पास एक फर्स्ट सेंटेंस हो गया। एक और सेंटेंस आपको यहाँ पे दिया गया, दैट इज, एक और सेंटेंस हमें यहाँ दिया गया, that is we are playing football, ठीक है, जिसका कोड हमें यहाँ क्या मेंशन किया गया वही हमें यहाँ चेक करना है कि क्या कोड हमें यहाँ मेंशन किया गया, that is L V P T O W N R, ठीक है। कुछ हद तक आप समझ गए होंगे कि क्या यहाँ चल रहा है और किस तरीके से मैचिंग हो रही है। एक और सेंटेंस मैं ले लेता हूँ, बाकी उसके बाद हम चेक करेंगे। You playing football there work, ठीक है, एक सेंटेंस और ले लिया। इस सेंटेंस के लिए वापस हमने यहाँ पे क्या चेक किया है कि किस तरीके से हम बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास में यदि मैं देखूं तो मैंने यहाँ लिख दिया N R P T Q R N R P T Q R S E P L, ठीक है। ये तीन सेंटेंस मेरे पास में है, आपको दिखाई दे रहे होंगे। तीनों की तीनों सेंटेंस जो है वो यहाँ हमने मेंशन कर दिए। थोड़ा सा राउंड अप हो गया होगा, ये दिख रहे होंगे आपको। Sentence number one, sentence number two, sentence number three. अगर आप चेक करो यहाँ पे तो क्योंकि हमें पता है कि ऑर्डर सेम नहीं है, हमें यहाँ पता है कि जो ऑर्डर है वो सेम नहीं है, तो जब ऑर्डर सेम नहीं है तो यहाँ पे हम किस तरीके से करेंगे जरा एक बार ये देख लेते हैं। देखो अगर मैं इसमें बात करूं तो फर्स्ट और सेकंड, यहाँ पे हम कंपैरिजन करते हैं, तो कंपैरिजन करके देख लेते हैं। फर्स्ट और सेकंड का यदि मैं कंपेयर करूंगा तो कौन कौन से वर्ड ऐसे हैं जो कॉमन है, तो कॉमन वर्ड यहाँ पे अगर मैं चेक करूं तो केवल एक ही दिख रहा है, दैट इज आर. अब एक वर्ड कॉमन है तो उसका एक और कोड भी तो नीचे ऐसा होगा जो कॉमन होगा, दैट इज, अब मेरे को जो सेम कोड दिखाई दिया है जो कॉमन है इस आर के लिए, दैट इज ओ डब्ल्यू. देखो हमेशा ध्यान रखो, कोशिश करो कि आपको अलग से ना लिखना पड़े। तो देखो मैंने आर को यहाँ सर्कल कर दिया है, मैं समझ जाऊंगा कि सर्कल वाला एक साथ कोड है, ठीक है। फर्स्ट सेकंड कंपैरिजन हो गया और कुछ कॉमन नहीं है। सेकंड थर्ड को, ये फर्स्ट और सेकंड का कंपैरिजन डन है। सेकंड और थर्ड का कंपैरिजन करते हैं तो सेकंड थर्ड के कंपैरिजन में आपको दिखेगा, देखो एक तो प्लेइंग दिखेगा, दिख रहा है प्लेइंग, एक आपको दिखेगा फुटबॉल। मैंने दोनों को बॉक्स में इसलिए रखा है क्योंकि अब मैं कन्वर्ट नहीं कर, कंपैरिजन नहीं कर पाऊंगा इन दोनों के बारे में, ठीक है, बाकी कुछ भी नहीं है। क्यों? क्योंकि प्लेइंग का कोड और फुटबॉल का कोड एक साथ है, तो ये एक साथ ही आपस में चलेंगे। तो यहाँ क्या आ गया, पीटी, ठीक है, और एक यदि मैं यहाँ देखूं तो कौन आ गया, एनआर, अगर आपको समझ में आ रहा हो तो, ठीक है। दो हो गए, एक सर्कल का हो गया, एक बॉक्स का हो गया, ठीक है। अब फर्स्ट और थर्ड को कंपेयर करके देखते हैं, पहले और तीसरे को कंपेयर यदि मैं करूंगा तो क्या होगा, फर्स्ट और थर्ड में देखो अगर आपको दिख रहा हो तो मैं क्लाउड बना देता हूं यहाँ पे, यू यू, ठीक है। और अगर देखूं तो यहाँ पे देयर और वर्क, देखो दो चीज आ रही हैं, तो देयर और वर्क के लिए यदि अपन बात करें तो यहाँ पे हमारे पास में, ठीक है, ये किसका हो गया, देयर का हो गया, और ये हो गया हमारे पास में किसका, वर्क का। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये हो गया वर्क का। अब देखो यहाँ पे तीन चीज कॉमन है, यू भी आ गया, देयर भी आ गया, वर्क भी आ गया, तो मैं इनको आइडेंटिफाई नहीं कर सकता। तो मैं यहाँ नीचे लिख देता हूँ कि यू का, देखो यू का मेरे को आइडेंटिफाई है, देयर और वर्क का आइडेंटिफाई नहीं, क्योंकि यू का मैं पहले ही आइडेंटिफाई कर चुका हूँ। देखो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो यू आपके पास आ गया, you, there और वर्क, ठीक है। इन तीनों का जो कोड होगा ये क्या होगा, क्यू आर आपको दिख रहा होगा ऊपर भी, ये रहा क्यू आर, ये रहा क्यू आर, ठीक है। एक दिख रहा होगा एस ई, एस ई भी हमें दिख रहा है, और एक पी एल, दोनों दिख रहे हैं। तो इन तीनों में से हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कौन सा किसका कोड है। तो इस तरीके से जो क्वेश्चंस होंगे जहाँ पे हमारे पास में हमें वर्ड्स के कोड देखने पड़ेंगे यहाँ से निकाल के, तो वो सब यहीं से हमें पता लगेगा, ठीक है। यहाँ पे जो कंफ्यूजिंग थे वो हम दो चीज़ देख चुके हैं, एक तो ये था हमारे पास में, और एक अगर आपको याद हो तो ऊपर भी हमने देखा था कौन से दो थे, एक तो आपके पास प्लेइंग और फुटबॉल था, प्लेइंग और फुटबॉल, और प्लेइंग और फुटबॉल का भी हमने लिखा था बॉक्स फॉर्म में, तो देखो पीटी लिखा था और एनआर लिखा था, तो एनआर पीटी ये हो गए सारे। और एक आपको ध्यान हो तो ऊपर हमने लिखा था किसका, आर का, तो जो आर का कोड हमने लिखा था दैट इज ओ डब्ल्यू, ठीक है। तो ये जितने भी लेटर्स हैं उनकी कोडिंग हम यहाँ देख चुके हैं। देखो और यहाँ से किसकी कोडिंग क्लियर हो गई आपको दिख रहा हो तो कि वी की कोडिंग क्लियर हो गई, एल वी, ठीक है। फॉर की भी कोडिंग अगर आप देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएगी, क्योंकि कहीं पे भी इस्तेमाल फॉर नहीं हो रहा है, तो फॉर की जो कोडिंग आपको दिख जाएगी वो दिख जाएगी टीवी। तो यहाँ से मैंने सारे लेटर्स और वर्ड्स की कोडिंग यहाँ पे हमारे सामने आ चुकी है, ठीक है। तो इसी तरह के क्वेश्चंस जनरली आपको प्री में देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन जरूर आएगा जिसमें दो से तीन नंबर के क्वेश्चन आपके सामने होंगे, और हमें कोशिश यही करनी है कि उनको जल्दी से जल्दी कर पाए। ये मैंने आपको बेसिक आइडिया दे दिया है, ठीक है। अब इसी के कुछ क्वेश्चंस हम यहाँ देख लेते हैं। ये देखिए कुछ क्वेश्चंस हमारे सामने हैं।
ये फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने। फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर यदि आप देखोगे तो सामने ही हमें दिख रहा है कि क्या कह रहा है वो, कि बैंक्स आर डिजिटल टुडे, इसने हमें दे दिया है। तो ये अगर मैं देख के चलूँ तो ये मेरा फर्स्ट सेंटेंस है, बैंक्स आर डिजिटल टुडे। ये मेरा सेकंड सेंटेंस है, money sorry money transfer through banks, ठीक है। और थर्ड है डिजिटल मनी इजी टुडे, ठीक है। तो टोटल तीन है और एक लास्ट में है टुडे वी हैव लीव. तो यहाँ पे अगर मैं चारों सेंटेंस को देखूं तो मुझे अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग काम करना है। तो जब मैं क्वेश्चन नंबर वन पे आऊंगा तो क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे हमारे पास में लिखा है इजी फॉर ट्रांसफर। तो इजी फॉर ट्रांसफर के अंदर हमारे पास में इजी फॉर और ट्रांसफर तीन है, तो तीनों को जरा चेक कर लेते हैं। देखो क्रॉस चेक यहीं, मैं दोबारा लिखूंगा नहीं, यहीं पे चेक करते हैं। मुझे इजी चाहिए, इजी मेरे पास सेकंड सेंटेंस में है, थर्ड थर्ड सेंटेंस में है, सेकंड फर्स्ट और फोर्थ में नहीं है। देखो इजी आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ यहाँ पे है। इसका मतलब इजी को अलग से आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता। जरा आते हैं फॉर पे। अगर मैं फॉर की बात करूँ तो फर्स्ट सेंटेंस में, सेकंड सेंटेंस में, थर्ड में और फोर्थ में, चारों में ही फॉर नहीं है। तो ये हमारे लिए एक पॉजिटिव चीज हो गई कि फॉर का जो कोड होगा वो इन सारे कोडों से बिल्कुल अलग होगा। तो जरा देखते हैं इन सब में किसके अंदर ऐसा है जो हमें बिल्कुल अलग कोड मिल रहा है। अगर आप देखोगे तो एल आई यहाँ पे मौजूद है, टी आई भी मौजूद है, डी जे डी आई भी मौजूद है, जे आई भी, जे आई है नहीं, जे आई देखो हमें नहीं दिख रहा। तो ये एक ऐसा है, ये ऐसी चीज है जो आप बिना पेन उठाए भी कर सकते हो। J I B I D I ये तीन दिख रहे हैं, एफ आई दिख रहा है तो देखो यहाँ पे एफ आई भी नहीं दिख रहा, एफ आई दिख रहा है, ठीक है। और फोर्थ देखें तो यहाँ पे मुझे आंसर तो दिख ही गया। ऑब्वियसली नन ऑफ दीज हो सकता है, लेकिन मैं एक ऑप्शन लेके चल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मुझे जे आई दिखा है जो कि मेरे पास कहीं पे भी ऊपर मौजूद नहीं था। चलो फिर भी करके देखते हैं इसको एक बार। मुझे फॉर का कोड नहीं पता तो फॉर का कोड यहाँ पे बिल्कुल अलग होगा। इजी और ट्रांसफर चाहिए तो ट्रांसफर की यदि मैं बात करूँ तो सेकंड के अंदर ट्रांसफर है, थर्ड और फोर्थ और फर्स्ट किसी में ट्रांसफर नहीं है। तो जरा एक काम करते हैं हम, ये तो हमने ए, एक क्वेश्चन के हिसाब से कर लिया कि हमारे पास टाइम नहीं है तो हम क्या करें, ये लगा के आ जाएंगे। लेकिन अब हमें क्या करना है, सारे निकालने हैं। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले चेक करते हैं कि कौन कौन से हैं हमारे पास। देखो बैंक का अगर मैं बात करूँ फर्स्ट सेकंड कंपेरिजन में तो मुझे बैंक दिखाई दे रहा है, तो मैं यहाँ से बैंक का कोड निकाल लेता हूँ सबसे पहले। तो बैंक का कोड हो जाएगा हमारे पास में, फर्स्ट सेंटेंस में केवल बैंक कॉमन है, सेकंड के साथ कौन कॉमन आ रहा है, के आई कॉमन आ रहा है, आपको दिख रहा हो तो थोड़ा स्लो चलूंगा अगर आपको प्रॉब्लम आए तो, ठीक है। सेकंड की बात करें तो बैंक यहाँ पे हमारे पास में आ गया, तो अब फर्स्ट का थर्ड से कंपैरिजन कर लेते हैं। तो डिजिटल मनी इजी टुडे, तो यहाँ पे टुडे कॉमन आ रहा है और कुछ नहीं आ रहा, और डिजिटल कॉमन आ रहा है। तो यहाँ पे आपके पास में दो चीजें कॉमन आ रही हैं, एक तो डिजिटल और एक इजी, और दोनों के कोड में सेपरेट नहीं कर सकता क्योंकि दोनों साथ में है। तो डिजिटल और इजी का जो कोड आएगा दैट इज आपके पास में आ जाएगा जेड आई और टी I, Z I और टी आई।
ठीक है, उसके बाद आगे आते हैं, फर्स्ट का फोर्थ के साथ करते हैं। तो टुडे आपको ऑलरेडी मिल चुका है, नहीं मिला तो ये टुडे आपके पास ये रहा टुडे, और लास्ट में भी आपके पास क्या है, टुडे है। अब एक मिनट, डिजिटल और इजी था हमारे पास, डिजिटल और टुडे था ऊपर, इसको हटा लेना, डिजिटल और टुडे था, इजी नहीं था। ठीक है, डिजिटल और टुडे था। अब डिजिटल और टुडे हमारे पास में यहाँ है, और टुडे का कोड आपको देखो नीचे से मिल गया है, टुडे का कोड मुझे यहाँ से मिल गया है, तो यहाँ से मैं टुडे का कोड क्या कर दूंगा, जेड आई। तो अब मुझे क्लियर हो गया है कि टुडे का कोड क्या है, जेड आई, और डिजिटल का कोड क्या है, टी आई। क्लियर हो गए, तो ये तीनों की तीनों मुझे क्लियर हो गए। आगे चलते हैं, तो देखो यह मेरा क्लियर हो गया है। अब जरा मैं एक काम करता हूँ, मेरे पास क्या बचा, आर बचा, बैंक डिजिटल टुडे तीनों निकाल चुका हूं मैं, तो यहाँ पे आर ही तो बचा, तो आर का हम लिख देंगे एल आई, निकल गया। आगे आते हैं सेकंड के अंदर, देखो हमने क्या क्या निकाल लिया, बैंक्स निकाल लिया, थ्रो मनी और ट्रांसफर हमारे पास बचा हुआ है। तो सेकंड का जब मैं थर्ड से करूंगा तो मनी मुझे दिख रहा है, तो मैं डायरेक्टली मनी का कोड लिख दूंगा, M O N E Y money, और मनी का कोड मेरे पास क्या हो जाएगा, अगर मैं डायरेक्टली चेक करूँ तो मनी का कोड मेरे पास हो जाएगा एस आई, अगर आपको दिख रहा हो तो यहाँ देखो केवल एस आई कॉमन है। ठीक है, मनी निकल गया, तो मैं इसको कैंसिल करता जाता हूँ, मेरे पास मनी आ गया, मेरे पास बैंक आ गया, अब ट्रांसफर और थ्रो बचा है। तो जब मैं इसको फोर्थ से करूँ तो ट्रांसफर और थ्रो मुझे कहीं नहीं दिख रहा, तो ये दोनों कंफ्यूजिंग रहेंगे, और यहाँ पे केवल और केवल मैं ये लिखूंगा ट्रांसफर ऑब्लिक थ्रो, और इनके बारे में मैं नहीं बता सकता, तो इनके कोड भी कंफ्यूजिंग रहेंगे, that is D I oblique F I. ठीक है, तो अब ये सारे हो गए, ये क्लियर हो गया। आगे आते हैं, यहाँ डिजिटल हो गया, मनी हो गया, टुडे हो गया, बचा क्या इजी, तो डायरेक्टली मैं इजी का कोड लिख दूंगा और इजी का कोड क्या हो जाएगा, बी आई. ठीक है, यहाँ पे भी देखो टुडे हो गया, ठीक है, वी हो गया हमारे पास, वी नहीं हुआ, हैव नहीं हुआ और लीव नहीं हुआ। वी हैव लीव नहीं हुआ क्योंकि वी हैव लीव कहीं दिया ही नहीं हुआ हमें ऊपर, तो इसका मतलब क्या हो गया कि वी हैव लीव जो है ये एज इट इज चलेगा, वी हैव लीव, इसका जो कोड होगा आपके पास में एज इट इज चलेगा, X I V I G I. I think clear होगा, सारे कोड निकल गए। अब जब सारे कोड निकल गए तो क्वेश्चन करना आसान हो गया। क्वेश्चन करना आसान कैसे हो गया, देखो इजी और ट्रांसफर का कोड आपको पता है, इजी और ट्रांसफर का कोड आपको पता है। देखो इजी का कोड हमारे पास यहाँ पे बी आई और ट्रांसफर का कोड हमारे पास में यहाँ पे है, देखो या तो डी आई या एफ आई, और फॉर का कोड हमारे पास कहीं था ही नहीं तो हमने इसको जे आई लिया था। ठीक है, अब देखो यही एक ऑप्शन बन रहा है क्योंकि यहाँ पे D I J I B I आ रहा है, एफ आई है नहीं, तो नन ऑफ दीज क्यों नहीं, क्योंकि ऑप्शन एक मौजूद है। अगर वो एक और ऑप्शन यहाँ पे आपको दे देता एफ करके, उस ऑप्शन में लिख देता F I J I B I, तब क्या होता कि इन दोनों में कंफ्यूजन हो जाता और उस कंडीशन में एक अलग से ऑप्शन वो यहाँ आपको बना के देता can't be determined, can not be determined.
Can not be determine. तो उस कंडीशन में आप ये ऑप्शन लगाते हैं। बात समझ में आ रही है? तो क्योंकि अभी नहीं दिया हुआ इसलिए हम क्या करेंगे, इसलिए हम सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर बी को चूज करेंगे। ठीक है, चलिए फर्स्ट क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आपको अच्छे से। सेकंड क्वेश्चन, अब कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए क्योंकि हमने सबकी सब क्वेश्चंस के क्या निकाल लिए हैं, कोड निकाल लिए हैं। देखो वो कह रहा है बैंक हैव मनी। अब देखो उसने हमें एक सिंबल दे दिया यहाँ पे सिंपल सा, क्योंकि हमें यहाँ पे कंफ्यूजन था वी हैव लीव का, तो उसने क्या कर दिया, हैव दे दिया। तो देखो बैंक का कोड मेरे पास के आई मौजूद है, ये कट गया बैंक से। ठीक है, मनी का कोड मेरे पास मौजूद है एस आई, ये कट गया इससे। अब हैव, वो डायरेक्टली बता रहा है कि भैया हैव को क्या बोलो आप, जी आई बोलो। हैव को क्या बोलो आप, जी आई बोलो। ठीक है, उसने कहा हमने हैव को जी आई बोल दिया। अब वो बोल रहा है बताओ लीव का कोड क्या होगा। तो भैया लीव का कोड अभी भी कंफ्यूजिंग है क्योंकि लीव का जो कोड होगा वो वी के साथ कनेक्टेड है, क्योंकि हैव तो मैंने डिटरमाइन कर लिया, लेकिन वी और लीव अभी भी कंफ्यूजिंग है किसके साथ, एक्स आई और वी आई के साथ। तो लीव का कोड अभी भी एक्स आई या वी आई में से कुछ भी हो सकता है। आपके पास वी आई मौजूद है, एक्स आई मौजूद नहीं है। तो यहाँ मैं कैन नॉट बी डिटरमाइन भी लगा सकता हूँ और वी आई भी लगा सकता हूँ, लेकिन उसने क्या पूछा है, then what will be the code for leave. तो यहाँ पे कैन नॉट बी डिटरमाइन को आप प्रेफर करोगे। समझ में आ रही है बात? ठीक है, वैसे आप वी आई भी लगा सकते हो, लेकिन क्योंकि हमें कंफ्यूजिंग है यहाँ पे कंडीशन की जेड आई, एक्स आई और वी आई दोनों हैं, इसलिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कैन नॉट बी डिटरमाइन कि हम नहीं बता सकते कि इसका कोड क्या होगा। यहाँ तक क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अगर यहाँ पे कैन नॉट बी डिटरमाइंड की जगह नन ऑफ दीज का यूज किया जाता तो उस कंडीशन में आपका ऑप्शन होता वी आई। ठीक है, चलिए what is the code for transfer. तो आई थिंक इसके अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए क्योंकि ट्रांसफर का कोड या तो डी आई होगा या एफ आई होगा, यहाँ पे हम देख चुके हैं। तो यहाँ पे डी आई या एफ आई दोनों मौजूद हैं, तो दो ऑप्शन बनते हैं, कैन नॉट बी डिटरमाइंड और आइदर और। तो क्योंकि हमारे पास आइदर और वाला ऑप्शन मौजूद है इसलिए हम इसको लगाएंगे। अगर ये ऑप्शन ना हो करके इसकी जगह नन ऑफ दीज हो जाता तो फिर हम कैन नॉट बी डिटरमाइंड लगाते। क्लियर है? ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि मैं बात करूं तो बोला what is the word for the code S I. S I के लिए कौन सा है? तो देखो दो आ रहे थे हमारे पास, यहाँ से हमने देखा था एस आई, एस आई के लिए क्या यूज आ रहा है, मनी यूज आ रहा है। ठीक है, तो मनी यूज आ रहा है तो डायरेक्टली मैं इसका आंसर पिक कर सकता हूँ कि एस आई का कोड क्या होगा, दैट इज मनी. क्लियर. अगला क्वेश्चन यदि मैं देखूं तो मनी मार्केट इजी दिया हुआ है उसने, मनी मार्केट इजी दिया हुआ है तो वो मार्केट का कोड पूछ रहा है मेरे से। तो यहाँ पे देखो आपके पास में मनी मार्केट इजी, तो मनी मार्केट इजी के अंदर इजी का कोड पता है मुझे, मनी का कोड मुझे पता है और मार्केट का कोड मेरे पास में क्लियर नहीं है, ठीक है। मार्केट का कोड मेरे पास में क्लियर नहीं है क्योंकि यहाँ पे मेंशन भी नहीं है। तो बी आई में तो मैं डायरेक्टली बी I S I है तो काट दूंगा, तो मार्केट का कोड मेरे पास में क्या आ जाएगा, सी आई आ जाएगा। क्लियर है यहाँ से। अच्छा, ऐसा ही अगर आपके पास मौजूद है ऊपर कोड्स में, ऐसा ही मौजूद है क्या, देखो ऐसा ही मौजूद है, तो मैं मार्केट से नहीं खेलूंगा क्योंकि मार्केट ऊपर कहीं भी मेंशन नहीं है। अगर सपोज ऐसा होता आपके पास में कि एक सी आई दिया हुआ है और एक ऐसा कोड भी दिया हुआ है जो ऊपर की कोडिंग में नहीं है, तो आप उसको भी प्रेफर कर सकते थे, लेकिन कब, जब यहाँ पे मेंशन नहीं होती चीज़। अब यहाँ पे उसने सी आई मेंशन कर दिया है, मतलब अब फिक्स हो गया है कि मार्केट का कोड सी आई ही होगा। क्लियर है। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन और देखते हैं, उसके बाद फिर हम अपनी क्लास को एंड करेंगे। देखो यहाँ पे एक बार फिर आपको दिया हुआ है कोडिंग डिकोडिंग के अंदर, एक सेंटेंस आपके पास ये है, एक सेंटेंस ये है, थर्ड सेंटेंस ये और फोर्थ सेंटेंस ये है। तो यहाँ पे हम डायरेक्टली कंपैरिजन करते हैं। देखो फर्स्ट में आपके पास चार वर्ड है, फर्स्ट को सेकंड से कंपेयर करो, यहाँ पे आपके पास सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमी कॉमन आ रहा है। यहाँ से मैं डायरेक्टली लिख लेता हूँ इको का कोड, इकोनॉमी का कोड। तो इकोनॉमी का कोड यदि मैं लिखने जाऊँ तो डायरेक्टली मेरे पास एस के आ जाएगा, ठीक है। अगला अगर हम बात करें तो फर्स्ट को यदि थर्ड से कंपेयर करूँ तो करंट वर्ड लुकिंग गुड, तो यहाँ पे मेरे पास डायरेक्टली कॉमन आ रहा है वर्ड, ठीक है। अब हम थोड़ा जल्दी करेंगे, फास्ट कोशिश ये करेंगे ताकि एन के यहाँ से हमें मिल जाए, ठीक है। फर्स्ट को यदि मैं फोर्थ से कंपेयर करूंगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये जो फर्स्ट है इसको मैं फोर्थ से कंपेयर करूंगा तो लुकिंग गुड चैलेंजिंग विद, तो लुकिंग गुड चैलेंजिंग के अंदर चैलेंजिंग मुझे दिख रहा है, तो चैलेंजिंग को मैं डायरेक्टली उठा लूंगा। यहाँ से मेरे पास चैलेंजिंग आ गया और चैलेंजिंग का जो कोड आ गया that is आपके पास में आर के, ठीक है। देखो लुकिंग आ रहा है। अब देखो यहाँ पे मैं बात करता हूँ, यहाँ पे क्या क्या चीज़ हो गई, चैलेंजिंग हो गया, गुड, गुड हमारे पास बच रहा है विद और लुकिंग, तो ये लुकिंग ही पूछ रहा है हमसे, तो अभी मैं क्लियर नहीं हूँ, तो अगले पे आते हैं। Second economy bad current issue, तो करंट यहाँ से मेरे पास निकल के आ गया, तो मैंने यहाँ से करंट निकाल के, वेट, करंट निकाल के लिख दिया, तो करंट निकाल के मैं क्या लिखूंगा यहाँ से पी के, ठीक है। और करंट वर्ड लुकिंग गुड के अंदर और कुछ नहीं आ रहा, तो अब सेकंड को फोर्थ से कंपेयर करते हैं, बैड करंट इशू, देखो यहाँ पे और कुछ कॉमन नहीं है इनके बीच में, नहीं है तो इसको छोड़ देंगे। थर्ड और फोर्थ का कंपैरिजन करेंगे, थर्ड और फोर्थ का कंपैरिजन अगर आप करोगे तो आपके पास में लुकिंग डायरेक्टली आ जाएगा। देखो लुकिंग आ गया, लुकिंग हमारे पास में आ गया, और कुछ कॉमन है, यस, और एक गुड भी कॉमन है, तो लुकिंग और गुड के अंदर कंफ्यूजन हो गया, ठीक है। और लुकिंग और गुड के अंदर कंफ्यूजन हुआ तो हमारे पास में कौन से दो बचे, तो ये जो दो बचे उसमें से एक तो है एम के और जो दूसरा है वो है वी के, ठीक है। तो आपके पास यहाँ देखो कौन कौन मिल गया, लुकिंग मिल गया, गुड मिल गया, चैलेंजिंग मिल गया। तो विद जो है वो आप डायरेक्टली निकाल के लिख सकते हो कि भैया विद का जो कोड होगा that is कौन बचा हमारे पास में, डी के, क्लियर है? और लुकिंग चाहिए तो लुकिंग तो मेरे पास मिल ही गया, एम वी और वी के, क्लियर हो गया, ठीक है। यहाँ से हमारे पास में ये सारे आ गए। यहाँ से मेरे पास में कौन आ गया, करंट आ गया, तो करंट आ गया मेरे पास में, और कौन आ गया, वर्ड आ गया मेरे पास में, लुकिंग आ गया, गुड आ गया, ये सारे हो गए। यहाँ से इकोनॉमी आ गया मेरे पास में, करंट आ गया, और बैड और इश्यू कहीं दिया नहीं हुआ तो डायरेक्टली आप लिख सकते हो कि बैड ऑब्लिक इश्यू, और बैड ऑब्लिक इश्यू के अंदर आप क्या लिखोगे, एक तो लिखोगे एफ के और एक लिखोगे आप जी के, ठीक है। तो यहाँ से ये दोनों भी हो गए। वर्ड इकोनॉमी यहाँ से आ गया हमारे पास में, और नाव का कोड आप यहाँ से डायरेक्टली लिख सकते हो। नाव का कोड क्या हो जाएगा, एन के, एन के हो चुका है, टी के बचा हुआ है तो यहाँ पे हो जाएगा आपके पास में टी के। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन को ओवर करते हैं फटाफट। If the the issue the issues are worried, ठीक है, तो issues are worried is written is that, वो बैड का कोड क्या होगा। तो भैया एक बात बताओ, बैड का कोड तो अभी अभी हम निकाल के आए, लेकिन उसमें कंफ्यूजन था, क्या था, एफ के जी के, एफ के जी के था, तो हम डायरेक्टली यहाँ से देख लेंगे। देखो इश्यू के लिए जी के कॉमन आ रहा है, तो डायरेक्टली इसका आंसर लिख दो क्या, जी के। डायरेक्टली हम इसका आंसर क्या लिख देंगे, जी के लिख देंगे, ठीक है। अगला यदि मैं बात करूं आपसे तो अगला हमारे पास में क्या होगा, यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ, एक मिनट, यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन हमारे पास में है आर के एम के एन के may be represent for the following. तो किस तरीके से आएगा, तो यहाँ पे देख लेता हूँ मैं, आर के एम के और एन के, आर के एम के और एन के, तो ये देखो आर के, ठीक है, एम के और एन के, तो एन के ये रहा हमारे पास में एन के, तो चैलेंजिंग वर्ड, ठीक है, एम के आर के, एम के के अंदर लुकिंग और गुड कुछ भी हो सकता है, तो वर्ड चैलेंजिंग तो है ही, वर्ड तो है ही, वर्ड चैलेंजिंग तो है ही, और उसके साथ क्या आ गया, लुकिंग आ गया, और किसी के अंदर वर्ड चैलेंजिंग नहीं आ रहा, तो ऑप्शन नंबर सी, और नन ऑफ दीज है इसलिए हम आगे खेलेंगे नहीं, ठीक है। चलो एफ के फॉर एफ के डायरेक्टली हमारे पास में है बैड और इश्यू, तो एफ के बैड और issue answer. Good word, good word के लिए आप देखोगे तो वर्ड के लिए एन के, और गुड हमारे पास में यहाँ पे मौजूद है एम के वी के, तो एम के वी के और एन के, ठीक है, एम और एन के, तो एन के तो हमारे पास में है ही, ठीक है, एम के और वी के में से केवल यही हमें देखने को मिल रहा है, इसलिए आंसर ये आ जाएगा। अगर इसके साथ वो एक और दे देता एम के वी के, एम के एन के एम के, तो उस कंडीशन में हम कंफ्यूज हो जाते, और कंफ्यूज हो जाते तो हम क्या लिख देते, कैन नॉट बी डिटरमाइन, लेकिन अभी केवल ये दिया है इसलिए ऑप्शन नंबर वन। तो थैंक यू सो मच हमारे इस लेक्चर के लिए।
तो देखिए आज का जो लेक्चर था हमारा उसमें हमने बेसिक कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन देखे हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा, तो प्रैक्टिस करो कि इतनी जल्दी हम इस क्वेश्चन में से वर्ड्स के कोड्स निकाल सकते हैं। ये हमारे ऊपर है, इट्स अप टू अस, ठीक है। बस ये है कि हमें जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करना आना चाहिए। इन क्वेश्चंस में कुछ भी नहीं था ऐसा कि हम उसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम एफर्ट करते। सब चीज़ें आपके सामने हैं, आँखों का खेल है पूरा, आँखों से कोड्स देखने हैं और डायरेक्टली उनको कंपेयर करके निकालना है। जितनी जल्दी निकाल पाएंगे उतना हमारे लिए अच्छा होगा। तो आई थिंक मेरे हिसाब से आज की क्लास बहुत सफिशिएंट है। बाकी सेक्शन हम इसके नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, और प्लीज़ हमारे चैनल selection mentor को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं, और प्लीज़ हमारा सपोर्ट बनाए रखें। Thank you so much.